आप सभी पर ये दर्शकों का स्वागत है बात करेंगे आज पंजाब नेशनल बैंक PNB के बारे में Will it be the next GameStop of India? आईए चल कर विख्या करते हैं देखे यहाँ पर बहुत तकड़ी शॉर्ट कवरिंग हो रही है पूरा डाटा एनलिक्स क्या है और आपके साथ में बताएंगे टेक्निकल एनलिसिस के माध्यम से ये कहा तक उपर जा सकता है कितने शॉर्ट्स और बाकी हैं भी सिस्टम में शॉर्ट्स होते क्या हैं? देखे दोस्तो कुछ बड़े इंस्टिट्यूट्स ये सोचेंगे कि ये एक PSU बैंक है इसलिए इसकी तेज ग्रोथ नहीं होगी इसलिए चलो चल कर इसको शॉर्ट कर देते हैं तो भाव नीचे नहीं गिरेगा और उनको अपने शॉर्ट्स कवर करने पड़ेंगे जिसकी वज़े से ये स्टॉक्स जो हैं स्काय रॉकेटिंग हो जाते हैं जैसे आपको पता ही हो गेम स्टॉप का अगर हम भाव की बात करें अठारा डॉलर से बढ़कर चार सो डॉलर तक हो गया था एक महिने के अंदर ये प्राइमरी रीजन था शॉर्ट कवरिंग का यहाँ पर बहुत बड़े फाइनेशल इंस्टूट्स तो उसको शॉर्ट किया वा था आपके समझिए दिस इस दा सेकंड लार्जेस पी एस यू बैंक जो की एक बहुत बढ़िया तरह से उपर जाने की कोशिश कर रहा है और इसके पास में बिग प्लान्स हैं एडिशनल रिवेन्यू जनरेट करने के लिए जो भी एक इसका पॉजिटिव प्लास है तो ये दोनों फैक्टर मिलकर इस स्टॉक को बहुत तेजी से उपर लेके जाएंगे अब देखे कोविड का इंपक्ट क्या है कि मैक्रो लेवल पर और डिपॉजिट जो है डिपॉजिट तु लोन रिशियो बहुत खराब होता गया है डिपॉजिट बहुत जादा बढ़ रहे हैं लोन जादा नहीं बढ़ रहे हैं जो उनके लिए अच्छी हो और यही एक पहल की है उन्होंने जो कैश आपके घर पे डिपॉजिट करते हैं आपके घर पे दिया करते थे अब उसके लिए महज 50 रुपे चार्ज करेंगे क्योंकि अगर कोई आपसे 200 रुपे मांगे तो शायद आप एक बार को मना करते 50 रुपे के लिए चलो ठीक है तुम घर पे लेके आओ कैश को हम कैश सैंडराइस करेंगे हैं हमें बाहर जाने की ज़रूत नहीं है तो convenience fees बहुत important है reasonable level पर रखना और ये बहुत अच्छी pick-up हो रही है इनकी जब से उनोंने 50 रुपे का इसको change किया है उसी के हिसाब से share भी पिछले 3-4 दिनों से काफी uptick हुआ है यहाँ पर और साथी साथ में अगर देखें जो short term थे वो long term investors ने यहाँ पर इसको problem create कर दिया है जो की एक बढ़िया पहल होगी हमारे साथ से अगर आप इसको अपने portfolio में रखें साथी साथ में जो latest खबर है मेहुल चौकसी जी के बारे में CBI और ED ने charge sheet file कर दी थी मेहुल चौकसी के case against में और यहाँ पर उन्होंने involvement किया है transactions के लिए जो की 14,000 करोड के आसपास उनका transaction है अब पंजाब national bank यहाँ पर कुछ employee भी उसमें engage थे जो इन्होंने loan का प्रूफ किया था तो उस सब के खिलाफ यहाँ पर चल रहा है और आपको पता ही मेहुल चौकसी जी थोड़ा boat के थूरू निकलना चारे थे वहाँ से वो नहीं निकल पाई बेसल 3 के norms को पूरी तरह से उन्होंने apply कर दिया है यहाँ पर जो की अच्छी बात है इनके one of the employees यहाँ पर drama करने का या फिर जो भी है कह रहे हैं कि हमें चुटी नहीं दी गई है और उनको oxygen, concerned oxygen cylinder अपने साथ लेकर आए है work for job जो हमने बेसल 3 की बात की tier 1 capital requirement की minimum criteria इनका met हो रहा है जो की एक अच्छा sign है यहाँ से, इसी लिए यह shots जो बने हुए थे market में वो cover हो रहे है आईए चलकर चार्ट पर दिखते हैं और आपको समझाएंगे तो देखे यह जो up move आया है unidirectional यहाँ पर 39 रुपी से लेकर 42 का कल यह primarily short covering के business पर volume देखेंगे तो आपकी और भी आँके खुली रह जाएंगी जितना trade यहाँ पर पूरे हफ़ते में होता था वो एक दिन में कल trade हो गया है यहाँ पर इस stock में देखे on average अगर हफ़ते का average देखें तो 94 million है और यहाँ पर अभी यह कल इसने 512 million का share trade हुए है जो की highest है पिछले 5 महीने के अंदर और देखें candle भी बहुत बड़ी candle बनी है जो की एक बहुत बड़ा bullish साइन होता है काफी लोगों ने इसको यहाँ पर short किया था लगके कि market थोड़ा नीचे जाएगा पर market ने उसको support नहीं किया और यहाँ से यह उपर चला गया है जब से OFS offer आया है तब से उसके बाद से market ने काफी अच्छा positive momentum दिखाया और जो shots हो रहे है वो सारे के सारे यहाँ पर squeezed आउट हो जा रहे है इसकी वज़े से market और थोड़ा उपर जा सकता है और सबसे पहला target short term का इसका यहाँ से लग रहा है 46 रुपे के आसपास अगर buliger band को देखे तो band expand हो रहा है अपर direction में जो कि एक positive sign है इस stock के लिए यहाँ से यह momentum उपर रहेगा अगर हम बात करें super trend की तो super trend के basis पर इसने uptrend बहाल कर दिया है और साथ ही साथ में अगर RSI को देखे तो RSI ने इसको कहा है अभी और उपर जा सकता हूं 69 के आसपास है देखे यहाँ से RSI का level 50 से उपर जानना शुरू किया है तो यह सारे के सारे technical parameters clear cut बता रहे हैं कि यहाँ पर shots जो हैं रगे हुए हैं और इनको up movement करा रहे हैं आप यहाँ पर consumer financial advisor हमारा return to 81% दो महिने के अंदर आप चाहें तो हमारी paid service ले सकते हैं और digital strategy जो PNB की है वो काबले तारीफ है देखे एक तरफ तो यह कर रहे हैं कि customer care को improve करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर सबसे ज़्यादा problem है कि अभी इनके पास में एक PSU bank होने की वज़े से इतना अच्छा customer care image नहीं है तो उसको improve करने कोशिश कर रहे हैं और साथी साथ में retail लिवेश्यकों को जितना ज्यादा प्रोथसान कर सकते हैं उतना कर रहे हैं यह उनके लिए बहुत अच्छी बात है चैनल का 5-5-5 rule ध्यान रखना आपकी wealth को protect करेगा और इसका target अगर आप इसक लगे लाइक कीजिए का जहीं जा भारत पाइगा